मुद्दे की बात स्वागत आपका मैं हूं जैदीव राठी और इसमें हमारे साथ मुझूद है स्वागत विधान स्वा चेतर से पूरो प्रत्यासी रहे इनलो के सुरेंदर पवार जी सुरेंदर जी सबसे पहले स्वागत आपका सबसे पहला सवाल सुरेंदर जी आप शीया है आप मुझता बात करें बिजनसमेंन रहे हैं काफी लंबे समय तक समाच भी हैं तो राजनीती की तरफ जो भूख करना था वो कहा से सोचा की अब मुझे राजनीती में जाना था यह वो कहा से सन दो अजार में सोनी बच से मैंने नगर पारसद का चुनाओ लड़ा था और मैं काफी वोटों से जीता और उनदनों में इनलो के ही सरकार थी उन चार-पांच साल में मैंने लोगों के बहुत ही काम करें समाच सिवा कारिया किया तब से मेरे मुझे यह रहा कि क्यों कि Arm-Zal डूकी बहुत से ऐसे कारियाiman कि जो पॉलिटिक्स में रहे कर ही प्रखे कर शता हैं समाज स्वावी साथ साथ चो प्रशासनी काम है और पुलिटीकल ही करायए मिल पोलिक्स मेर है कर सकता है तबसे ही मेरे मन में था उर मैं तबसे ही सुरूजे नगोसे जुड़ा हूँ हूँ और 2014 मुझे इंडियन एसलोगदल का सुरूजी अफिता हन्सवा से टिकट मिला और मैंने चुनाव लड़ा जाल जिस भी जोडी एंड शुटार्ण जोड़ा होग है। कि और दो मैं पेरे हिन में तो समाच सेवा का ज़जब रहा है। सुरणीज्जी बल्कुल छुनाओ आपने लड़ा पिछला और जो गजित नहीं पाए। तो उस हार के पीछे क्या आप रीजिन देखते हैं कि यह कारण रहे कि मैं चुनाओ में जीत नहीं पाई इनलोगे इंड़ा इंड़ागता मैं समझता हूं कि क्योंकि पिछले चुनाओ में मुझे 30,000 वोट मिलें मैं भी हार नहीं समझता क्योंकि 2009 का जो चुनाओ रहा है तो उसमें कविता जैन जी को लगबग 32,000 वोट मिले थे जिससे के उनकी जीत होई थी लेकिन कि दोजरचोडा का चुनाओ एक अलग तरह चुनाओ था इसमें क्योंकि मोदी जी के जो जो फूटे वाइदे रहे लोगों ने लोगों के मन में यह था कि मोदी जी ने जो यह कहा है कि पंदरा अजार रुपे पंदरा लाग रुपे का जो वो राशी सब इस खाते में गार देंगे तो उस तरह से एक लहर थी मोदी जी की तो वही वज़े रही लेकिन मेरा प्रदरसन अच्छा रहा दोजर चोदा में दूसरा अर्याना में एक मुद्धा यही था कि राम रहीम जी ने जो अपड़े समर्थकों को सब को यही का दा कि एक तरफा बीजे पीग वा कि वोड़ दिया था इसी वज़े से बीजे पी अर्याना में सरकार बना पाई तो अब यह समस्दाओं कि वह सारे मुद्धे क्योंकि तो क्या मांते मोदी फेक्टर इस बार नहीं चलते हैं क्योंकि अब आम जंद समझ चुका है कि मोदी जी के जितने विवाइदे थे वह जोटे थे चाहे उनका रोजगार देने का मुद्धा हो और चाहे पंदरा पंदरा लाक वाला मुद्धा हो तो इस तरह से आज आम आदमी हर इंसान उनसे कट चुका है नराजगी है बीजे पी के परती और मैं समता हूं कि आने वाला जो समय है वह इंडियन नेसल लोकल और पहुजन समाजपार्टी की सरकार बहुमत से बनेगी है तो अगर आपकी बात करें सोनी पत्विधान समाजपार्टी की बात करें तो आपकी मुद्धों को लेकर जो है लोगों के बीच जा रहे हैं और को एक ऐसा मुद्धा की आप समाज़ते हैं कि अगर आप MLA बनते हैं जैकि बहुत से मुद्दे हैं सोनी बत के लिए काम करने के लिए इतने कारिये हैं जो कि मैं यह समझता हूं कि कवीता जाएं जी पो यह सारे काम करने चाहि और मैं समझता हूं कि उनके पती राजीव जैन जी भी मीडिया सलाकार है मुख्या मंत्री जी के तो इससे बड़ी पावरोर क्या होगी है तो उन्हों को ने क्योंकि चन्निगर जाकर बैठ गए और स्वानीपत पे कोई ध्यान नहीं दिया जितने उन्होंने जोटे वाइदे किये दे एक विवाइदे पे उखरे नहीं उत्रे और आज स्वानीपत की विदानसभा से तो मैं यह कौंगा कि पूरी जनता पूरे तरह से प्रिशान हो चुकी है उनके प्रतिनाराजगी है और जहांद मेरी बात है एगर स्वानीपत विदानसभा चेतर के लोग मुझे आ पानीफील के लिए मजबूर होना पड़ रहा है कोई के उनकी सुनवाई नहीं है मंतरी जी जाते जबके वही महकमा होते हुए उनका महकमा होते वे उन्होंने कोई कारिया नहीं किया अगर सबसे पहला कारिया तो मैं यह करूँगा कि जो 31 वार्डों में चैये उसमें पानी की समस्या है चाहे शीवर की समस्या है चाहे बिजली की समस्या है उन समस्या हुआ समादान कराने का काम करूँगा दूसरा बेरोजगारी सबसे बड़ी समस्या है आज हर घर में बेरोजगार यूवर यूतियां बैठी है जबके बीजेपी पार्टी ने सरकार बनने से पहले यह वायदा किया था लोकों को कि हम की और राज रजगार के नाम पर जब आपने देखा कि परदार मंचरी जी भी कुषिज करं। कि इसको भी यह है विद्ध आंज़ को पहुंसता हूं तो सरकार से सबसे पहले चाम मैं कराने की लुट कोशिज करूँगा कि यहां जदा जदा वो ढगवाएं जाएं जाएं क्योंकि जितने भी जदा ज़्यादा रोजगार ऊथ यूपों से मिलता है और जितने जद दो लगेंगे उतने जदा को रोजगार भीलें सुनिपत से विधायक कवीता जैन कैबिनेट मंत्री भी है हरियाना सरकार में तो उनकी करेकाल को कहा देखते हैं खासकर इस विधानसभा चेतर के लिए जो वाइदे उन्होंने किये थी ज़र उनका मैनिफेस्टो था क्या वो कंप्लीट नहीं हो पाया है आद भी मुख्यमंत जो वाइदे थे वो 80% पूरे कर दिये गए जी जहां तक बीजेपी की बात है चाहिए उनके पार्टी के नेता होंगी या मुख्यमंत्री जी की वो आई दिन जितने भी बात करते हैं खोगली और जूटी बाते करते हैं रही बात उनके रोडशों की आपने भी देखा पू पांत सो लोगों में से टाइसो लोगों जेब कटी है जिन्हों ने मुख्यमावी दर्शों करवाया है विजेब कटी हैं तो रोडशों फलोप रोडशों था अब बात करें नगर निगम चुनाओ का बून चुनाओ का आप कैसे देखते हैं काफी लंबे समय से शहर के चुनाओ होने चाहिए तुसे क्या महज सरयोग है या यह नहीं बीजेपी की जो भूमी का है मैं यह समझता हूं क्योंकि नगर निगम के चुनाओ में जो पार्शच चुन गयाते हैं वही अपने गली मोले वाड़ों की समस्या सुनते हैं और वहीं उन समस्याओं का समाधा बनता तो वह इनका जो काम जो तहा आ बनुएंगे पावर चेन जाते ही जी तो इन्होंने वह पावर ना चेने तो कहीं न कहीं इन चुनाओं को अटकाने में इनका ही आत्रा रहा है इसे पहले भी परदेश के अंदर बीजेपी और इनलों के गड़बंदन की सरकार रही है त ड़ी कि इन्टियन एसलोग्दल और पहुजान सवाजपाटी का आज अरियहना में सम्झोता हुआ है और बए सम्झताओं के यह सम्झब आँ बहुती कामयाब सम्झोता है और सभस्त बहूमत से हमारी सरकार बढएगी और मुझे नहीं लगता कि कहीं बीजेपी के समरतनी बिल्कुल एक और बात हम करें सोनी परतर विधान सवा से आज तक कोई कंडिडेट इनलो का हम भे वो नहीं जीत पाया है एक बड़ी चुनोती आपके लिए है कि लोगों के मन में एक तरीके से वहम है भरम है कि इनलो का जो कंडिडेट है सहरी जीट के लिए वहां पर जाकर ही करते हैं तो उस चुनोती से उस समझ से किस तरीके से बाहर निकलने की प्लानिंग आपके दोरा की गई है देखिए आज वह बात नहीं रही यह बात आपकी ठीक है कि क्योंकि जितने बार चुना हुए ज्यादा तर तो इनलो और बहुजन समाज पार्टी इनलो और बीज ही है कि 30,000 के करीम मुझे वोट मिले हैं तो लो और बोदी जी की तनी भारी लहर के बावजूद भी वोट मिलें तो आप बात नहीं है कि अब यह कहें कि लोगों का रुजानी ने लोगी तरफ नहीं है आज आप किसी भी वार्ट में सौनीपत में जाएं बात करें तो क्यो दो जार नो से चोदा रही और चोदा से उनीस ओने जा रहा है तो उसमें भी वो विदायक रही है तो लोग बीजबी से भी खिलाब है और कॉंग्रेस से पहले ही खिलाब थे हैं तो लोग मारु जान अब यही है कि एक मुझा इस बार सोनीपत से सबस्क्राइब की सीट भी बहुत जादा वोट मार्जा से जीत होई एक और आपने कहा कि प्रदेश में लेकिन अभी पिछरे कुछ दूने से बाते चल रही है खासकर इनेलो जो प्रिवार है उसमें एक दरार की बात चल रही है कि बैच उटाला अलग गूट हो गया है कि कि दुशंत की अलग प्लानिंग चल रही है तो मुक्हमंतरी का चेहरा जो है वो फाइलाइज करने में भी जोटी को कि उनेलो सुप्रीमों अभी जेल में हैं सिदा जाता है तो उस स्थीती में कैसे हालात बंते नहीं एसा कोई यह जितने भी यह बरम पहलाया जा रहा है य यह पूरा पुरीवार एक जुट है तो इस लोग पार्टी एक टरहीं करें पूरा परिवार नहीं और ऑप देखेंगे कि और आप वह जितने ही मन्च है तो हरम मंच पे यह पूरा परिवार साथ खड़ा होता है और मैं समझता हूं कि विदायक चुनाओ की बात है विदायक चुनाओ के आएंगे और जैसे जो चाहेंगे यह सबसे मिलके सभी विदायकों से बात करके जो ठीक समझेंगे उस समय मुख्यमंतरिया चुनाओ कौंग्रेस की स्थिती को आज कहा देखते हैं आप 10 साल तक इससे पहले कॉंग्रेस का प्राद रहा वुपेंदे सिंग हुडा यहां के मुख्यमंतरी रहे और लगातार सोनीपत और जो साथ हुटा इलाका उसको एक छोटा भाई बानके वह हमेशा मंद से बोल जाते हैं कि सोनीपत का विकाथ उन्होंने बहुत करवाया है वो रोह तक से हैं तो सोनीपत को पना छ जजर भी रोत काई पार्ट रहा है तो यह मानते हुए उड़ा साथ की परती लोगों ने विश्वाश्वेक किया था लेकिन आप यह देखिए कि जब उड़ा साथ मुख्यमंतरी बने थे तो 67 सीटें कोंग्रिस को मिली थी और जब वो छोड़के गए उनका कारीकाल पूर है और कितने ही उनके जो प्रत्यासी रहे हैं उनकी जमाना जबत होई है तो और क्योंकि आप सुनी बत रोत तक और जजर की जंदा भी देख रही है क्योंकि उड़ा साथ चार सीटों रखे हैं वहीं समझते हैं सबके समझ में भी है कि कॉंग्रेस उनको आगे कोई पत देन नहीं हैं तो उनका रुजान भी आप इंडियन नेसलोग दिली तरफ चले गया है तो अप लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं आगे फूरिशे में चुनाव होने वालता है किस तरीका रिस्पोंस जो लोगों का आपको मिल रहा है फीडबेक कैसा मिल रहा है और मुझू पिल्कुल मुझूदा सरकार के बारे में लोगों रोस है लोग यहीं जार कर रहे हैं किस समय चुनाव आए और किस समय हम जो हैं इनको बदले ही सरकार को बदले हैं यह थे सोनीपत्ष पिधान सभा से इनने लोगे पूरु प्रत्यासी रही हैं समाच्छे भी हैं और अगा ज कामने ने के लिनी एल्गे तब तक के लिए हमेदी इसमय जी इजाजटी और थीक्शए